उठ गया अचानक लो भूधर फटका अपार पारद के पर। रविशेष रह गए हैं निर्जर, हे टूट पड़ा भू पर अंबर। धंस गए धारा धरा में सबयशाल, धारा नहीं बच्चों धरा। उड़ रहा धुआँ जल गया थाल, योम जलदयान में विचार विचर था इंद्र खेलता इंद्रजाल। तो सुनिए, हमने बताया वर्षा ऋतु है, पल पल में प्रकृति वेश बदलती रहती है। अब भी वेश बदल गया, अंतिम भाग में वेश और भी बदल गया। उठ गया अचानक लो, अचानक क्या हो गया? अचानक लो भूधर, भूधर का अर्थ है पर्वत, भूधर का अर्थ है पर्वत। अचानक क्या हो गया? पहाड़ में बहुत अधिक वर्षा आने लगी। अचानक लो उठ गया भूधर, फटका अबार पारद के पर। पारद के पर का अर्थ है पारे के समान धवल चमकीला पंख, धवल सफेद रंग का। आप लोग देखते होंगे ना, आकाश में बादल उठते रहते हैं, धवल सफेद रंग का। जब हम उसे ही देखते रहते हैं हमें ऐसा लगता है ये उठते हैं। उसी प्रकार पर पंख, पक्षी के पंख के समान ये पारद बादल के ये पंख उड़ते उड़ने लगा। पर्वत के ऊपर, पर्वत प्रदेश में पावस है ना, वहां उठने लगे अचानक सहसा। रविशेष रह गए निर्जर, निर्जर का, निर्जर की आवाज कम हो गई, केवल रविशेष रह गए, आवाज ही रह जाना, क्योंकि पानी के गिरने की आवाज ही, केवल पानी के गिरने की आवाज रह गई। रव शेष, रव शब्द, केवल आवाज पानी गिरने की। वर्षा में जब पानी गिरते हैं ना तो यह आवाज हमें मिलते हैं ना, उसे रवशेष रह गए निर्जर। टूट पड़ा भू पर अंबर, ऐसा लगा सहसा सहसा घोर वर्षा हुई तो ऐसा लगा कि भूमि पर, भू भूमि, अंबर आकाश, आकाश भूमि पर टूट पड़ा हो, आक्रमण करने लगे हो।
अत्यधिक वर्षा होने लगी। एक देख देखकर ऐसा लगा कि आकाश भूमि पर आक्रमण कर रही हो, क्योंकि कुछ भी दिखाई नहीं पड़ती। पहाड़ के ऊपर है, बहुत ऊंचे हैं। सो पर्वत प्रदेश बाद में, पर्वत प्रदेश में बादल छा गए। बादल छाने के कारण कुछ भी दिखा नहीं जा सकता। तो बहुत अधिक घोर अंधकार फैला हुआ। तो ऐसा लगा कि आकाश भूमि पर बरस पड़े हो। धंस गए धारा में सबय शाल। तो शाल एक तरह के वृक्ष है, शाल। धारा नहीं, धरा धरा भूमि में। तो ऐसा लगा कि शाल वृक्ष धरा में धंस गए हो, नीचे गए हो, भूमि के नीचे धंस गए हो, क्योंकि शाल वृक्ष देखा नहीं जा सकता। घोर अंधकार है ना, मूसलाधार वर्षा हो रही है। सो जब बहुत अधिक वर्षा होती है, कुछ भी दिखाई नहीं जा सकता, धुआं जैसे लगता है, धुआं जैसे लगता है। ये देखिए, धुआं जैसे कुछ भी दिखाई नहीं जा सकता ना, केवल वर्षा ही वर्षा। दूर जा क्या होता है, एक दिखाई नहीं जा सकता, तो वृक्ष भी नहीं देख, देखा जा सकता। तो ऐसा लगा कि ये शाल वृक्ष भूमि के नीचे धंस गए हो। उड़ रहा धुआं, जब पानी तालाब में गिरते हैं, पर्वत के नीचे तालाब बताया है ना, वहाँ पानी, वर्षा की पानी गिरते हैं तो क्या होता है, जब पानी में पानी गिरते हैं तो बबल्स ऊपर आते हैं ना, पानी ऊपर उड़ते हैं। सो ये सब धुआं जैसी लग, कवि को लगा। क्या लगा? उड़ रहा धुआं, तालाब से धुआं उड़ रही हो। यदि अच्छी वर्षा बहुत अच्छी अच्छी तरह होती है, घोर वर्षा होती है तो धुआं जैसा लगता है। आप देखिए, अगली बार जब वर्षा होती है तो बाहर जाकर देखिए, धुआं जैसा लगेगी। दूर में दूर की कोई भी चीज़ नहीं हम नहीं देख देख सकते, धुआं जैसी। तो ऐसा लगा कि तालाब जल गए हो, जल गया तालाब। जब पानी पानी में गिरते हैं तो ऊपर उठने वाली वे पानी होते हैं ना, उबल कर ऊपर आते हैं ना, तो ऐसा लगा कवि को तालाब जल रहे हो, तालाब जलकर धुआं उड़ रहे हैं बहुत अधिक वर्षा के कारण। योम जलदियान में विजर विजर, जलदियान बादल रूपी विमान। जलदियान का अर्थ है बादल रूपी, जलद का अर्थ है बादल। बादल रूपी विमान में विजर विजर इंद्र खेलता इंद्रजाल। इंद्रदेव बादल रूपी विमान में यात्रा करके इंद्रजाल, जादूगर, इंद्रजाल करना, इंद्रजालम आपको मालूम है क्या है इंद्रजाल, मैजिक, जादू दिखा रहे हो। क्योंकि पहले इस कविता के प्रारंभ में मैंने बताया प्रकृति वेश बदलते रहते हैं। वर्षा ऋतु में हर एक पल प्रकृति में परिवर्तन आती रहती है। तो इसके अंत भाग में यही कहा है, बहुत अधिक वर्षा हुई, वर्षा के कारण बादल छाने के कारण पर्वत प्रदेश में कुछ भी देखा नहीं जा, जा सकता और केवल पानी गिरने के आवाज़ ही रह गया। और एक देखकर ऐसा लगा कि आकाश भूमि पर टूट पड़े हो और वृक्षों को देखना मुश्किल हो गया। धुआँ जैसे उठने लगे, तालाब का पानी पानी वर्षा की पानी गिरने से तालाब का पानी ऊपर आते हैं, तब ऐसा लगा धुआँ उठने लगे हो। ये सब देखकर कवि को लगा कि इंद्रदेव अपना इंद्रजाल प्रकट कर रहे हो। कहाँ बैठकर? जलदयान में बैठकर, बादल रूपी विमान में बैठकर इंद्रदेव इंद्रजाल कर रहे हो, ऐसा लगा। सो यही है इस कविता का आशय। हाँ? तो आपको एक बार अच्छी तरह पढ़ना है, कविता के पीछे जो दिया है उसे अच्छी तरह देखना, अच्छी तरह पढ़ना और ध्यानपूर्वक हर एक पंक्ति को आपको पढ़ना है। ओके बच्चों, यही यहाँ मैंने दिखाया, बहुत अधिक वर्षा होती है तो क्या होता है, यही यहाँ दिया गया है। तो अच्छी तरह पढ़ना। ओके बच्चों, धन्यवाद।